Hello my dear students, dear student कैसे हैं आप लोग? डियर स्टूडेंट, जो लोग बिहार हायर जुडिशल की तैयारी कर रहे हैं, बिहार सिविल जज एपीओ की तैयारी कर रहे हैं, यूपी का हायर जुडिशल की जिसकी वैकेंसी आई है, यूपी का सिविल जज की तैयारी कर रहे हैं, यूपी का एपीओ की तैयारी कर रहे हैं, या मध्य प्रदेश के जुडिशरी की और हायर जुडिशल की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान के जुडिशरी आने वाली उसकी तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान का एपीओ की तैयारी कर रहे हैं, या छत्तीसगढ़ का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट, जो लोग हायर जुडिशल, सिविल जज या एपीओ की तैयारी कर रहे हैं किसी भी स्टेट के लिए, उनके लिए आज Pariksha Refresher लॉ क्लासेस की ओर से एक Constitution पर बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जा रहा है कि जो Constitution होता है इसमें कौन-कौन सी चीज़ों को पढ़ना है, केस लॉ को कैसे पढ़ना है, करंट केसेस को कैसे पढ़ना है, शेड्यूल्स को कैसे पढ़ना है, ये जितने भी अमेंडमेंट है उसको कैसे पढ़ना है, तो वो आज इस वीडियो में आप लोग को पूरा एक एक करके बताया जाएगा और आप लोग उसको बहुत ध्यान से देखें और उसको नोट भी करते रहें। डियर स्टूडेंट, जिन लोगों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। एक बार अगर आप Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आगे जो भी कोई वीडियो बनता है वो आपके सिस्टम पर ऑटोमेटिक आ जाता है और आप उसको आसानी से देख सकते हैं। आपको ये इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा कि सर का कौन सा वीडियो आ रहा है, कब आ रहा है, कोई आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। आप बल्कि डायरेक्ट आपके सिस्टम पर वो वीडियो आ जाएगा, आप लोग देखेंगे। तो चलिए डियर स्टूडेंट, हम लोग देखते हैं कि जो Constitution का पेपर होता है, संविधान का पेपर होता है, हर एग्ज़ाम में आता है, चाहे वो हायर जुडिशल का एग्ज़ाम हो, चाहे सिविल जज का एग्ज़ाम हो, चाहे एपीओ का एग्ज़ाम हो, नेट का एग्ज़ाम हो, हर एग्ज़ाम में आता है। तो उस पर क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम लोग को अगर स्टडी करते हैं तो हम लोग को बहुत आसानी से उस पेपर को हम लोग कर सकते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट, जो constitution of india है इसमें 395 Articles हैं और 12 शेड्यूल्स हैं, ये ध्यान रखिएगा। और आज भी 395 ही आर्टिकल है, 396 के नाम से कोई भी आर्टिकल नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। तो जो इसमें आर्टिकल नंबर फर्स्ट है उसमें बताया गया इस देश का नाम क्या होगा। देखिए, Constitution बनने के पहले कोई इसको भारतवर्ष कहता था, कोई हिंदुस्तान कहता था, कोई जम्बू द्वीपे नाम से कहता था, वो तरह तरह से इसके नाम को हम लोग संबोधित करते थे। लेकिन जब Constitution बन गया, Constitution में सेकुलर स्टेट बनाया गया, तो इस देश का नाम जो रखा गया India that is Bharat, India that is Bharat. और ये कहाँ कहा गया है? आर्टिकल नंबर फर्स्ट में। इसको आप लोग को विशेष रूप से ध्यान में रखना है। दूसरी बात डियर स्टूडेंट, जो ये Constitution बना है, कुछ लोग इसको indian constitution कहते हैं, कुछ लोग इसको भार-, भारतीय संविधान कहते हैं। आज आप लोग इसका सही सही नाम क्या होता है ये जान लीजिए। इसका सही नाम है constitution of India, constitution of India. Hindi में बोलोगे आप भारत का संविधान।
तो जो constitution of india या भारत का संविधान है, ये कहाँ कहा गया है? आपसे पूछा जाए कि जो आप इतना फोर्सली बोल रहे हैं ये कहाँ कहा गया है, तो इसका आंसर है आर्टिकल 393, तीन सौ तिरानवे में ये कहा गया है कि ये जो भारत का संविधान बनाया गया इसका नाम होगा constitution of india. देखिए डियर स्टूडेंट, जो constitution हम लोग का फॉर्म हुआ तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबरान थे, संविधान सभा को बनाने वाले सदस्य थे, उन्होंने एक रास्ता खोल दिया था कि जैसे जैसे सोसाइटी में चेंजेस होगा, स्टेट में चेंजेस होगा, प्लस हमारी जो गवर्नमेंट Constitution बनते समय अंडर डेवलप थी, जैसे जैसे वो डेवलपिंग कंट्री बनेगी, डेवलप्ड कंट्री बनेगी, तो अपने संविधान में वो समय समय के अनुसार संशोधन भी कर सकती है। और ये प्रोविज़न हमारे संविधान के निर्माताओं ने आर्टिकल 368 पे बनाकर हम लोग को दिया था। और ये पावर पार्लियामेंट को दिया गया था, संसद को दिया गया था कि जब कभी आपको ये लगे कि संविधान में कुछ परिवर्तन करना है, संविधान में नई चीज़ जोड़ना है, तो आप 368 के द्वारा पार्लियामेंट के जो मेंबर्स होते हैं लोकसभा राज्यसभा के, वो लोग इसको अमेंडमेंट कर सकते हैं 368 में। और जो अमेंडमेंट करेंगे वो टू बाई थर्ड मेजॉरिटी से करेंगे। क्योंकि हमारे देश में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को अडॉप्ट किया गया है, संसदीय शासन प्रणाली को ब्रिटेन के संविधान से, इसलिए संसद को यह अधिकार दिया गया। और संसद ने 1950 से लेकर 2024 अभी चल रहा है हम लोगों का, इस शक्ति का प्रयोग करते हुए, आर्टिकल 368 का प्रयोग करते हुए संविधान में अब तक आज की डेट तक जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, आज की डेट तक 106 संशोधन हुए, 106। जो 106 Constitutional Amendment है वो 2023 का है। इसके द्वारा जो लोकसभा विधानसभा में महिलाओं को आरक्षण दिया गया कि अब जो लोकसभा का चुनाव होगा, विधानसभा का चुनाव होगा और दिल्ली की जो विधानसभा का चुनाव होगा उसमें वन बाई थर्ड सीटें जो होंगी वो वुमेन्स की होंगी, महिलाओं को होगा। देखिए, महिला सशक्तिकरण की दिशा में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट संशोधन किया गया और ये कहा गया कि ये तब लागू होगा, अभी जो लोकसभा का चुनाव होने जा रहा है इसमें नहीं लागू होगा, ये तब लागू होगा जब पहले परिसीमन हो जाएगा, परिसीमन की रिपोर्ट आ जाएगी, जनगणना की रिपोर्ट आ जाएगी, तब इस संविधान संशोधन को लागू किया जाएगा। अब देखिए डियर स्टूडेंट, ये है कि कौन-कौन सी चीज़ों को हम लोग स्टडी करें जिससे हमारा संविधान का जो पेपर है वो चाहे प्रीलिम्स का हो चाहे मेंस का हो, वो बहुत अच्छी तरह से निकल जाए। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग फॉर्मेशन ऑफ द Constitution, संविधान का निर्माण कैसे हुआ, इसमें करना क्या है कि अट्ठारह सौ सत्तावन का जो रिवोल्ट हुआ था वहाँ से लेके और संविधान बनने 1950 तक की पूरी घटनाओं को पढ़ना है।
इसमें आपको जो इंडियन नेशनल मूवमेंट्स हैं उसको तो पढ़ना ही पढ़ना है, और फिर 9 दिसंबर 1946 से आपको डीपली पढ़ना है, क्योंकि 9 दिसंबर 1946 को पहली बार संविधान सभा का गठन हुआ। संविधान सभा की पहली बैठक हुई नई दिल्ली में, और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को इस संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। लेकिन कुछ स्वास्थ्य कारणों से वो बीमार हो गए, जिसके कारण 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने अपना नया अध्यक्ष बनाया और वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये परिपाटी आप पूरा करेंगे, पढ़ते पढ़ते 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक आएंगे, जिसमें बताया गया है कि संविधान एडॉप्ट किया गया है, ग्रहण किया गया है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू कर दिया गया, इन्फोर्स कर दिया गया। ये आपको पूरा कंप्लीट करना है। इसके बाद सिटीजनशिप, नागरिकता। देखिए, जब ब्रिटिश इंडिया का डिवीज़न हुआ, भारत एक देश बना, पाकिस्तान दूसरा देश बना, तो सबसे बड़ी समस्या आ रही थी कि कौन भारतीय है, कौन पाकिस्तानी है, किसको भारत की नागरिकता दी जाए, किसको पाकिस्तान की नागरिकता दी जाए, और ये विवाद बहुत लंबा चलता रहा। तब हमारी संसद ने इंडियन सिटीजनशिप एक्ट बनाया, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955, जिसके द्वारा पांच प्रकार से लोगों को भारत की नागरिकता मिलती है। डियर स्टूडेंट, तीसरा है जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसको हम लोग कहते हैं फंडामेंटल राइट। जो फंडामेंटल राइट है इसको कहते हैं मैग्ना कार्टा। ठीक, इसमें article 12 से लेकर 35 है, उसको आपको स्टडी करना है। जब हमारा Constitution बना था तो फंडामेंटल राइट सात थे, अब इस समय घट के छः हो गए। इसके साथ आपको ये भी याद रखना है कि 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा एक नया फंडामेंटल राइट article 21 ए के रूप में जोड़ा गया, जिसको कहा जाता है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन, वो 6 से 14 वर्ष के बच्चों को। इसके बाद आपको रिट जुरिस्डिक्शंस पढ़ना है। जो रिट होती है उसका अधिकार केवल सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को मिला है। article 32 में हम लोग रिट ले आते हैं सुप्रीम कोर्ट में, 226 में रिट ले आते हैं हाई कोर्ट। तो जो रिट होती है पांच प्रकार की होती है: बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार परीक्षा, प्रतिषेध और ये उत्प्रेषण। फिर इसका DPSP, directive principle of state policy, राज्य की नीति के निदेशक तत्व, जो संविधान के भाग चार में आर्टिकल 36 से इक्यावन में दिया गया है। ये आपको डीपली पढ़ना है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद हम लोग को President of India, vice president, कि इनका इलेक्शन कैसे होता है, इनकी क्या क्वालिफिकेशन होती है, ये लोग किसके सामने ओथ लेते हैं, कितना इनका टेन्योर होता है, इनको क्या क्या शक्तियाँ मिली, वो आपको पूरा पढ़ना है। इसके <coughs> बाद सॉरी प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद, जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं और उनकी काउंसिल्स ऑफ मिनिस्टर के बारे में पूरा आपको पढ़ना है, ये आपके एग्ज़ाम में बराबर आता है। इसके बाद हमको बिल पढ़ना है, विधेयक पढ़ना है, जो संविधान के अनुच्छेद 107 में बताया गया है। बिल तीन प्रकार के होते हैं, ऑर्डिनरी बिल, <clears throat> मनी बिल और फाइनेंस बिल। आर्टिकल 107 में ऑर्डिनरी बिल है, 110 में मनी बिल है, 112 में फाइनेंस बिल है। इसको हमको पढ़ना है। और इसी में जो एक बहुत इंपॉर्टेंट है वो है ज्वाइंट सेशन। ज्वाइंट सेशन 108 में होता है। डियर स्टूडेंट, इसी क्रम में अटॉर्नी जनरल, महान्यायवादी, एडवोकेट जनरल को हम लोग को स्टडी करना है, सुप्रीम कोर्ट को पढ़ना है, हाई कोर्ट को पढ़ना है, जो लोअर कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है उसको कंप्लीट करना है, छोड़ना नहीं है। फिर हम लोग को लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद, इसको स्टडी करना है। देखिए विधान परिषद इस समय जो है छः राज्यों में है, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। तो आप लोग को इसको पढ़ना है। स्टेट के जो गवर्नर होते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बराबर आते हैं आपको एग्जाम में, वो आपको स्टडी करना है। इमरजेंसी प्रोविज़न जो आर्टिकल 352, 350, 356, 360 में है। नेशनल इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी और फाइनेंस इमरजेंसी, ये पढ़ना है। जम्मू कश्मीर का जो लेटेस्ट पोजीशन है उसको आपको पढ़ना है। और जो 2019 में पार्लियामेंट ने एक्ट पास किया था, Jammu and Kashmir reorganisation act, उसको आपको कंप्लीट पढ़ना है। फिर जो शेड्यूल्स होते हैं, अनुसूचियाँ होती हैं एक से लेके आठ तक, 1950 में जब Constitution बना था तो उसमें बनाया गया था। नाइन्थ को बाद में अमेंडमेंट करके जोड़ा गया फर्स्ट अमेंडमेंट के द्वारा। टेंथ इसको भी अमेंडमेंट करके जोड़ा गया 52। इसके बाद एलेवेंथ और ट्वेल्थ जिसको हम लोगों ने तिहत्तरवें और संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा। डियर स्टूडेंट देखिए इतनी आपको स्टडी करनी है और इसके लिए Pariksha Refresher लॉ क्लासेस से आप लोगों के लिए Constitution की बाकायदा पूरी कंप्लीट नोट्स है, आप लोग उसको मंगा के उसकी स्टडी कर सकते हैं। जितनी बातें अभी हमने आपको बताया वो सब के सब उस नोट्स में दिए गए हैं, एमसीक्यू भी दिए गए हैं, आप लोग मल्टीपल क्वेश्चन को भी लगा लेंगे। तो इससे क्या होगा कि आप लोग का जो Constitution का पेपर है वो किसी भी एग्ज़ाम का होगा वो आप <coughs> बड़े आराम से कर लेंगे।
Dear student, Pariksha refresher law classes पिछले 33 ईयर से रन कर रहा है। इस समय ये ऑनलाइन में मोड पर रन कर रहा है और ऑनलाइन मोड पर इस समय जो इसका बैचेज है वो हायर जुडिशियल का है, सिविल जज का है और इसके साथ साथ एपीओ का रन कर रहा है। देखिए, डिस्काउंट बैच 28 फरवरी 29 फरवरी तक था, लेकिन स्टूडेंटों की बहुत ज़्यादा डिमांड आई कि सर इसको एक्सटेंड कर दीजिए, एक्सटेंड कर दीजिए। तो देखिए, अब आपको हम बताना चाहते हैं कि 31 मार्च, 31 मार्च 2024 तक Pariksha Refresher के सारे बैचेस 50% डिस्काउंट पर चलेंगे। लेकिन डियर स्टूडेंट, 31 मार्च के बाद उसको बढ़ा पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि नया फाइनेंशियल ईयर लग जाएगा और तब नए फाइनेंशियल ईयर में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो 31 मार्च तक Pariksha Refresher law classes के सभी बैचेस 50% डिस्काउंट पर चल रहे हैं। तो आप लोग कैसे एडमिशन लेंगे? तो ये दो नंबर व्हाट्सअप दिया गया है, ये नंबर पर आप अपना आधार कार्ड भेजेंगे। आधार कार्ड आने के बाद आपको कोचिंग का क्यूआर कोड जाएगा। कोचिंग का क्यूआर कोड में आप अपनी फ़ीस को डिपॉजिट करेंगे, फिर आप क्लास से जुड़ जाएंगे। जो क्लास है वो गूगल मीट पे चलती है ऑनलाइन। इसमें आप लोग को लाइव क्लासेस दी जाती है, रिकॉर्डेड वीडियो दिया जाता है, टेस्ट सीरीज दी जाती है, पीडीएफ फॉर्म में नोट्स दिए जाते हैं। देखिए, ये ध्यान रखिएगा कि Pariksha Refresher law classes से सारी टेस्ट सीरीज भी चलती है, सिविल जज की, एचजेएस की और एपीओ की। टेस्ट सीरीज वाले स्टूडेंट भी इसी नंबर पर अपना आधार कार्ड सेंड करेंगे और फिर उनको क्यूआर कोड भेजा जाएगा। फीस जमा करके आप टेस्ट सीरीज में हिस्सा ले सकते हैं। जो स्टूडेंट Pariksha Refresher law classes के नोट्स मंगाना चाहते हैं, जैसे अभी हमने Constitution के नोट्स आपको बताए या आगे अभी जीएस के नोट्स आपको बताएंगे, तो आप लोग जो नंबर व्हाट्सएप पर शो कर रहा है इसी पर कंप्लीट पोस्टल एड्रेस सेंड करेंगे। Complete postal address with pin code, तो आपको आपके बताए गए एड्रेस पर वो आपको भेज दिया जाएगा। देखिए डियर स्टूडेंट, Pariksha Refresher की ओर से छः वालों में जनरल स्टडीज़ निकली हुई है, हिंदी में भी है, इंग्लिश में है, दोनों अलग अलग है। तो आप इसको मंगा के पूरी कंप्लीट जनरल स्टडीज़ पढ़ सकते हैं। आईपीसी, सीआरपीसी, यूडीएस का आपको प्री का और मेंस का दोनों का नोट्स अवेलेबल है, आप मंगा के इसको पढ़ सकते हैं। इंटरनेशनल लॉ, टीपीए और जूरिस्प्रूडेंस, इसके भी नोट्स अवेलेबल है, इसको भी मंगा के आप पढ़ सकते हैं। देखिए, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, संविदा अधिनियम, Hindu law, Muslim law, Hindu law Muslim law की बहुत ही अच्छी किताब आप लोग के लिए रेडी की गई है, आप इसको मंगा के पढ़ सकते हैं। पांच स्टेट के आपको सिविल जज की गाइड मिलेंगे, यूपी, उत्तराखंड, एमपी, राजस्थान, बिहार। और इसके साथ साथ आप लोग को जो एपीओ का, जैसे यूपी का पुलिस रेगुलेशन पूरा कंप्लीट मिलेगा, पुलिस एक्ट मिलेगा, उत्तराखंड का पुलिस एक्ट, पुलिस रेगुलेशन आप लोग को पूरा मिलेगा, और डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए जो हायर जुडिशियल है उसकी भी गाइड अवेलेबल है और एक किताब आप लोग के लिए इंटरव्यू के लिए रेडी है, इसको मंगा के आप अपनी इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं। तो dear student, I am harsh behari Srivastava, आप लोग सर से वाकिफ़ हैं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो आपको मटेरियल मंगाना हो मटेरियल मंगा सकते हैं, क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं और आप लोग को ऐसे सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो समय-समय पर हमारे द्वारा भेजे जाएंगे। Thank you my dear student.